गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, आज हम प्लस वन की क्लास लेने जा रहे हैं, जिसमें हम केमिस्ट्री का पहला चेप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, सम बेसिक कंसेप्ट इन केमिस्ट्री, एटम, मॉलिकूल से केमिकल अर्थमेटिक्स, इसमें से दो नंबर का आपके केमिकल चेंजेज और केमिकल रियक्शन्स, मतलब यह साइंस की ब्रांच है, जिसमें हम स्टडी के से करते हैं, केमिकल चेंजेज की करते हैं, उसको हम केमिस्ट्री कहते हैं, वहीं बात करते हैं, केमिकल रियक्शन्स की, अब देखिए मैंने केमिकल चेंजेज की और केमिक reaction क्या होता है मतलब dissociation of the old bone मतलब old bone को क्या करना तोड़ना और नए bond क्या करना बनाना यह कहलाता है chemical reaction कहलाता है जैसे example लेलिया solubility of sodium chloride in water is a chemical reaction अगर हम बात करते है sodium chloride को water के साथ react कराते हैं तो क्या कहलाएगी chemical reaction कहलाएगी तो hopefully आपको यह समझ में आया होगा इसी में दो चीज़े आपको देखने को मिलेंगी एक तो reactant और दूसरा क्या है product यह जो side आपको दिखाए दे रही है जिसको हम left hand side बोलते हैं यह है हमारा क्या reactant side जहां sodium chloride और water आपस में react कर रहे हैं तो यह क्या है reactant side और जो हमें बाद में प्राप्त हुआ है नए बंड बने हैं यहाँ पर sodium hydroxide और hydrogen chloride यह क्या है product है इसके बारे में मैं आप आपको थोड़ा सा आगे बता रहा हूं reactant क्या होता है these are those component of chemical reaction in which reacts with each other मतलब यह वो components होते हैं जो आपस में क्या करते हैं chemical reaction के अंदर उनको reactant कहा जाते हैं जैसे sodium chloride को water के साथ तो उस reaction के अंदर देखेंगे तो sodium chloride और water क्या है reactant है जो मैंने उपर जो reaction दिये न तो उसमें sodium chloride और water क्या है एक particular reaction चलिए आगे बढ़ते हैं products की तरफ तो product क्या है दी जादा newly bonded compound after dissociation of old bonded compound मतलब पुराने जो पुराने compounds हैं उनके bond तोटने के बाद जब नए bonded compounds बने तो वो कहलाते है products हमारी chemical reactions के अंदर देखोगे आप की old bonded compounds हैं वो break होकर new bonded compounds बन रहे हैं particular chemical reactions के अंदर तो वो product के लाएंगे एजामपल के तोर पे लेते हुए चले हैं तो sodium hydroxide and hydrochloric acid ये दोनों के दोनों क्या है product है चलिए chemistry के बारे में ही हम बात कर रहे हैं basics बताने जा रहा हूं आपको chemistry को तीन भागों में divide किया गया है organic chemistry in organic chemistry and the physical chemistry organic chemistry की बात करते वो चले it is that branch of chemistry in which organic compounds are studied organic chemistry किया है ये chemistry की ब्रांचे जिसमें केवल हम organic compound की ही study करते हैं उसको हम organic chemistry कहते हैं organic compounds क्या होते है देयार दोस compounds which are made up of carbon and hydrogen and which are exist in nature जो nature के अंदर पाए जाते हैं जिनको lab में prepare नहीं किया जाता था जो केवल किसमें पाया जाते हैं आप देखेंगे कि acetic Covid कि समें पाए जाता है citric नंक्सरी आकली के मेस्टरिक आँडर किया है ये भी क्या है chemistory की एक ब्राण्च ऌपाउंच-क chemical change के बारे में पढ़ते हैं अगर हम कहें कि inorganic compounds हैं उनमें chemical changes आपको देखने को मिलते हैं या सीधा कहूँ कि inorganic compounds के हैं they are those compounds which are other than carbon जो carbon से अलग होते हैं वो सारे के सारे inorganic compounds के लाते हैं जैसे कुछ example में ले रहा हूँ sodium hydroxide है sodium hydroxide, sulfuric acid hydrogen chloride nitric acid, potassium hydroxide, potassium permagnate potassium dichromate यह example है क्योंकि इसमें आप देखेंगे कि कोई carbon आपको यहां पर नजर नहीं आएगा carbon के अलावा जितने भी compounds हों सारे के सारे inorganic compounds के लाते हैं जिनकी study हम किसमें करते हैं chemistry के अंदर करते हैं वो inorganic chemistry के लाती है तो guys next question है हमारा physical chemistry, physical chemistry क्या है it is the branch of chemistry which deals with the physical changes हम बात करते हैं किसकी कि physical changes हो जाता है कैसे जैसे solid liquid में change हो गया liquid gas में change हो गया solid direct gas में change हो गया gas direct solid में convert हुआ these are the physical changes और जब हम इनको chemistry के अंदर पढ़ते हैं तो यह क्या कहलाती है फिर physical chemistry कहलाती तो process of daily life आप देखते हैं कि बहुत सारी daily life में हम solid liquid यह चेंजमेंट आप देखते रहते हैं तो आपको बताऊं exchange of energy in the system and surrounding for example boiling melting color, odor, smell तो यह सारे कि सारे क्या है physical changes चलिए अब हम आगे जो हमारा next topic हो क्या है measurement measurement आपको मैं बताता हुआ चलूँ बहुत ही जरूरी है without measurement आप कोई भी काम नहीं कर सकते जैसे मान लिजे कि आप किसी भी दरजी के पास जाते हैं तो वो भी क्या लेता है आपका particular measurement लेता है आप अगर मान लिजे यहां से जाना चाहते हैं दहरादून या घर में कोई चीज बनाई जा रही है तो भी measurement बहुत जरूरी है नमक जादा डल जाएगा तो भी खाना खराब हो जाता है मेरत जादा डल जाती है तो भी खराब हो जाता है तो इसका मतलब particular measurement होना जरूरी है कि amount कितना डाले ताकि हमारा जो food है वो healthy पर रहे जैसे measurement की ही मैं बात कर रहा हूँ All the different types of measuring devices have some scale बहुत सारे measuring devices हैं उनमें कुछ scales होती हैं और unit होते हैं और जो accurate measurement हैं वो हमें नहीं प्राप्त हो पाती उसके अंदर कोई ना कोई आपको error जरूर मिलता है सबसे पहला error मैं आपको बताता हूँ उसको बोलते है human error दूसरा है instrumental error अगर आप बात करते हैं error की तो मैं अच्छे तरीके से समझाने कोशिश करूँ human error क्या है कि सभी इंसान एक जैसा तो नहीं माप सकते सही measurement नहीं दे सकते आप गई एक दरजे के पास उसने measurement लिया आपका 4.5 cm बाजू फिर दूसरे के पास गई उसने लिया 4.7 दूसरे के पास गई उसने लिया 4.6 तो आप देखते हैं कि inaccuracy आपको आप नजरा रही that is the human error वो क्या है? human error है तो मैं आपको बता दूँ the skill of the observer is always different from person to person so inaccuracy can be there it is called human error और वहीं पर instrumental error की बात करते हैं बैटा तो instrument के अंदर भी calibration is also have a calibration ज्यादा तर हम क्या करते हैं? instrument के उपर depend करते हैं लेकिन जितने different devices होंगे तो different ही हमें result मिलेगा और different accuracy हमें वहाँ से देखने को मिलेगे तो मतलब exact आपको कोई भी चीज़ पर आप नहीं हो रही so these two errors are collectively responsible for the different types of inaccuracy मतलब यह दोनों error अगर माली जिब मिल जाएं तो आपको different type की inaccuracy यहाँ पर देखने को मिलेगी और उसको हम क्या बोलते हैं? वो ही आपको बताऊंगा में in all measurements have some certain measurements and some doubtful measurement not as a significant figure तो क्या कहेंगे हम उसको significant figure कहेंगे और significant figure की norm अगर definition लिखने हो तो कैसे लिखोगे? it is all certain digits of any measurement plus one doubtful digit in any measurement तो उसको हम क्या कहेंगे? significant figure कहेंगे rules क्या-क्या है significant figure बताने के पहला rule कहता है कि all non zero digits are always significant जितने भी non zero digits होते हैं वो सारे के सारे significant कहलाते हैं जैसे की 3.456 तो आप देखिए count करेंगे figure कितने हैं यापर 1, 2, 3, 4 तो total कितने significant figure हो गए? 4 हो गए वैसे ही 452 इसमें कितने significant figure हैं बच्चो? इसमें 3 तो यहाँ पर 3 है hopefully यह आपको समझ में आगया होगा इसी परकार से significant figures की बात करते हुए चलते हैं तो next है जो rule है वो बताता है कि if 0 is present between two non-zero digits then 0 is also significant अगर माल लीजी दो non-zero digits के बीच में कोई 0 आ जाती है तो वो भी significant कहलाएगी जैसे 3002 तो इसमें कितने significant figure हो गए बटा? 4 हो गए जैसे 2.0008 total digits कितने हो गए? 5 अब देखिए non-zero कौन-कौन से हैं? 2 और 8 मतलब 2 और 8 के बीच में देखिए 3 zero है तो इस सब के सब क्या है significant का लाएंगे मतलब 5 significant figures आप यहाँ पर लिखेंगे वही पर next है बच्चों if the zero is leading then it is not significant अगर माल लीजी 0 सबसे आगे है तो 0 को हम significant नहीं count करेंगे जैसे 0.0002 इसमें देखेंगे तो बहुत सारी zero आगे है 2 के तो केवल एक significant figure यहाँ पर count होगा 002 यहाँ पर भी एक 00283 तो यहाँ पर 3 significant figure count होगे तो यह आपको अच्छे तरीके से याद रखना है if zero is trailing then it is meaningful or significant अगर माल लीजी 0 क्या कर रहा है trail कर रहा है non zero digit के पीछे चल रहा है तो वो भी क्या कहलाएगा significant कहलाएगा जैसे 4,000 तो कितने होगे 4 होगे 4 significant figure आप यहाँ पर count करेंगे और 2.000 तो यहाँ पर भी total कितने होगे 4 significant figure मतलब 0 अगर पीछे चल रहा है तो कोई दिकत नहीं सारे significant कहलाएगे अब उसी तरीके से 5 हो क्या है representation of power of any value is not count any significant जैसे एक value ले देता हूँ मैं 6.25 multiply 10 की power 8 यह ले लिया मैंने तो इसमें significant figure कितने होगे 3 significant figure होगे 3 significant यहाँ पर count होगे यहाँ पर 10 की power 8 count नहीं होगा तो fully guys आपको यह समझ में आ गया होगा मैं चाहूँगा कि आप मेरे इस YouTube चैनल को subscribe करें और regularity बनाए रखें मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो बनाता रहूँगा और like, comment जरूर करें और मैं आपको जाते जाते question दे कर जा रहा हूँ आपको पता होना चाहिए कि questions अगर आपको दूँगा तो आप घर पे काम भी करेंगे तो सबसे पहला question यही है कि आपको सभी बच्चों को significant figure के बारे पता होना चाहिए मैं पूछ सकता हूँ और दूसरा question मैं आपसे यह पूछ सकता हूँ कि chemistry क्या होती है what is chemistry chemistry के कितने types हैं उनको कैसे define करते हैं यह सारी चीज़े आपसे पूछ सकता हूँ okay guys bye धन्यवाद